अक्सर बहुत सारे लोगों के मेरे पास एक मैसेज आता है कि रोहित भाई एक ऐसा बिजनेस हमें बताइए जो रीसेलर के लिए सबसे ज़्यादा स्पेशल हो, जिससे महीने की पाँच छः लाख रुपए की आसानी से कमाई हो सके। और इसी में रिपीटेड वही लोग आए जिनके साथ हम एक बार डील कर चुके हों। तो क्या ऐसा बिजनेस आइडिया रीसेलर्स के लिए स्पेशली होने वाला है, वो आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं। और इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी आपको इस बिजनेस आइडिया के बारे में देने वाले हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको एक फर्म रजिस्टर करनी होगी और ये फर्म आपकी जीरो रुपए यानी कि फ्री में रजिस्टर हो जाएगी। कैसे रजिस्टर होगी और ये पूरा बिजनेस भी जीरो इन्वेस्टमेंट से आपका शुरू होगा और पांच लाख छह लाख रुपए महीने के आप रेगुलर कमाओगे उन क्लाइंट से जिनके साथ आप एक बार डील कर लेते हो। और इतने सारे क्लाइंट हैं कि आप सोच भी नहीं सकते, एक कदम रख के दूसरा कदम रखोगे तो आपको दूसरा क्लाइंट मिल जाएगा। इतने सारे क्लाइंट हैं और रेगुलर उनसे आपकी इनकम होती रहेगी बस एक बार डील करने पर। तो दोस्तों सबसे पहले आपको एक सर्विस प्रोवाइडिंग फर्म रजिस्टर करनी होगी। अब सर्विस प्रोवाइडिंग फर्म फ्री में रजिस्टर कहां से कर सकती हैं? एक वेबसाइट है, स्क्रीन पे मैं दिखाता हूं, आधार उद्योग नाम से ये वेबसाइट है। एमएसएमई की तरफ से ये वेबसाइट चलाई जाती है। एमएसएमई की फुल फॉर्म होती है माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस। इस संस्था का काम होता है कि आपको आपके बिजनेस के सर्टिफिकेट प्रोवाइड करना और आपको सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त बिजनेस का सर्टिफिकेट प्रोवाइड करना। तो यहां से आपको सर्विस प्रोवाइडिंग बिजनेस का सर्टिफिकेट ले लेना है। अब आप जैसे ही इस वेबसाइट पे जाके रजिस्ट्रेशन करोगे, अपनी डिटेल दोगे, आधार कार्ड, पैन कार्ड और बिजनेस का क्या नाम रखना चाहते हो, कहां पर आपके बिजनेस का एड्रेस है, कंप्लीट एड्रेस दे दीजिए। आप घर से करते हो तो घर का एड्रेस दे सकते हैं, अपने बिजनेस का नाम रख लीजिए और उसके बाद आपका एक रजिस्टर्ड बिजनेस हो जाएगा। अब जैसे ही आपका रजिस्टर्ड बिजनेस होता है, आपका दूसरा स्टेप है कि आप लोग ऑफलाइन में जितनी भी मार्केट है वहां पर जाइए, वहां पर बहुत सारे दुकान वाले आपको मिल जाएंगे, उनसे कांटेक्ट करिए और उनको समझाइए कि भाई साहब आप ऑफलाइन में सेल करती हो प्रोडक्ट, तो आप अपने एरिया में, अपनी सिटी में, अपने कस्बे में ही सेल कर पाती हैं। लेकिन आज के टाइम पर ट्रेंडिंग जमाना है, तो आप ऑल ओवर इंडिया को कवर करना चाहते हैं तो आपको ऑनलाइन जाना ही पड़ेगा। आपको अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, मीशो, मिंत्रा इन प्लेटफॉर्म पर सेल करोगे तो काफी अच्छा प्रॉफिट कमा सकते हो। अब वो लोग आपसे बोलेंगे कि हमें इनकी नॉलेज नहीं है, तो आपको वहीं पर एक फायदा उठाना है। आपको बोलना है कि देखो नॉलेज की कोई जरूरत नहीं, हम आपको पूरा गाइड करेंगे, हम आपकी हेल्प करेंगे, कैसे अकाउंट बनाए जाते हैं, कैसे लिस्टिंग की जाती है, कैसे ऑनलाइन सेल की जाती है, पूरी जानकारी हम प्रोवाइड करेंगे। आपको उनसे बोल देना है, हम ही आपके अकाउंट बना देंगे, हम ही लिस्टिंग कर देंगे, सारे काम हम कर देंगे।
और आप बस दुकान पे बैठिए, नॉर्मली जैसे पहले दुकान पे आके बैठते थे अब भी दुकान पे आके बैठिए। अगर आपको ऑनलाइन से ऑर्डर आ जाए तो उस ऑर्डर को पैक कर दीजिए और कुरियर करा दीजिए, और नहीं आ रहा तो कोई बात नहीं, तो आपका ई कॉमर्स बिजनेस हम शुरू करा देंगे। तो इस तरीके से जब आप लोगों से बोलोगे तो उनकी दुकान तो पहले से है, दूसरी चीज दुकान में माल भी पहले से है, तीसरी चीज मार्केट में अगर बैठे हैं तो जीएसटी उनके पास होगा ही, तो उनके पास सभी चीजें हैं, तो क्लाइंट को मनाना बहुत ही ज्यादा आसान रहेगा। अब भाई यहाँ पे बहुत सारे लोग ये सोच रहे होंगे कि बाई चांस वो लोग बोलेंगे कि हम आप पे भरोसा कैसे करें, कहीं आप फ्रॉड तो नहीं कर दोगे। तो इसीलिए मैंने स्टार्टिंग में आपको बोला था कि आप सर्विस प्रोवाइडिंग बिजनेस रजिस्टर करवा लीजिए और उनके पास जाओ तो आप बोलिए कि देखो हमारा रजिस्टर्ड बिजनेस है, हम यही सर्विस प्रोवाइड करते हैं। अब भाई यहाँ पर हम दूसरों का ई कॉमर्स बिजनेस शुरू करवा रहे हैं तो हमारी इनकम कैसे होगी, पांच तरीके बताऊंगा इनकम करने के। इस तरीके से ऐसे क्लाइंट्स को लाके, और वो भी बहुत ही अच्छा पैसा आप लोग कमाओगे। कैसे कमाओगे तो अब वो समझती है। तो सबसे पहली इनकम आपकी होगी रेफरल इनकम। अब भाई इसमें रेफरल इनकम क्या हो सकती है दोस्तों, आपको मैं बताना चाहूंगा कि ऑनलाइन सेलर अगर आप किसी को बनाते हो तो भी आपको रेफरल इनकम मिलती है। जैसे मीशो पर अगर आप किसी को सेलर बनाते हो तो आपको पैंतालीस सौ रुपए एक सेलर बनाने पर मिलते हैं। अगर आप अमेजॉन पर किसी को सेलर बनाते हो तो आपको दस हजार रुपए एक सेलर बनाने पर मिलते हैं। तो इस तरीके से अलग-अलग कंपनियों का रेफरल कमीशन होता है। अगर आप सेलर बनाते हो तो आप उन दुकान वालों के पास जाते हो, दुकान वालों को समझाते हो इस पूरे प्लान को, और उसके बाद उनका सेलर रजिस्ट्रेशन करते हो। तो जिन जिन प्लेटफॉर्म पर आप सेलर रजिस्ट्रेशन कर रहे हो वहां से आपको सेलर का रेफरल कमीशन आपको मिलेगा। यानी कि आपने मीशो पे किया तो आपको पैंतालीस सौ मिलेंगे, अमेजॉन पे किया तो दस हजार मिलेंगे। इसके अलावा अलग-अलग कंपनियों के अलग-अलग रेफरल सिस्टम होते हैं सेलर का रजिस्ट्रेशन करवाने के। तो सबसे पहली इनकम होगी, आप जितने भी अकाउंट खोलोगे उन लोगों के, उन पर आपको रेफरल कमीशन मिलेगा। और सबसे पहली यही इनकम होगी। और सबसे पहले ही आपको जाके बोलना है कि आपको हमें कुछ नहीं देना, आपके सारे अकाउंट वगैरह हम फ्री में बना देंगे। इसके अलावा दूसरा जो यहाँ पे आपका इनकम सोर्स रहेगा वो है अपनी सर्विस देने का, क्योंकि आपका जो बिजनेस है वो रजिस्टर्ड बिजनेस हो जाएगा। आप उनको बोलिए कि देखो आपको कोई सर्विस चाहिए, जैसे आपको लिस्टिंग करवानी है फ्लिपकार्ट पर, मीशो पर, किसी भी प्लेटफॉर्म पर अगर आपको लिस्टिंग करवानी है तो आप हमसे लिस्टिंग करवा सकते हैं और उस लिस्टिंग का हम आपसे पैसा लेंगे। दूसरी चीज, आप अगर अपने अकाउंट को मैनेज कराना चाहते हैं, अकाउंट मैनेजमेंट की सर्विस चाहते हैं तो उसका भी हम पैसा लेंगे। आप एड रन कराना चाहते हैं तो हम उसका भी आपसे पैसा लेंगे। इसके अलावा बहुत जगह आप अकाउंट ओपनिंग का भी चार्ज ले सकते हैं, जैसे एक दो अकाउंट फ्री में खोलो, बाकी अलग-अलग जगह दूसरी जगह उन्हें अकाउंट खोलने हैं तो उनका आप चार्ज कर सकते हैं। तो स्टार्टिंग में उन्हें एक दो चीज़ों फ्री में करके दे दो, जैसे मीशो पर, अमेजॉन पर, तो उनका काम शुरू हो जाएगा। फिर उनको बोल दो कि देखो अब दूसरी जगह आपको अकाउंट खुलवानी है, वहाँ लिस्टिंग करवानी है, तो हमारी सर्विस लीजिए और हम उसका चार्ज लेंगे। अब आप में से बहुत सारे लोग ये कहेंगे कि हमें तो लिस्टिंग करना आता नहीं है। तो पहली चीज, सीखने वाला इंसान यूट्यूब से सीख सकता है और सीख के आप आसानी से दूसरे लोगों की लिस्टिंग कर सकते हैं। अगर आप खुद करना ही नहीं चाहते तो आपको पता होगा बहुत सारे मीडिएटर हैं जो कि लिस्टिंग का काम करते हैं, खुद ये सारे काम करते हैं, तो आप उनके साथ टाई अप कर सकते हैं, उनसे रेट ले लीजिए कि लिस्टिंग के कितने पैसे लोगे, इस काम के कितने लोगे, और उसके बाद मार्केट में उससे ज़्यादा रुपए आप चार्ज किया करो। जैसे किसी ने कहा कि हम लिस्टिंग कर देंगे आपकी तीस रुपये लिस्टिंग, पचास रुपये लिस्टिंग, तो मार्केट में जाओ उनसे बोलो सौ रुपये लिस्टिंग करेंगे हम, बहुत ही एक्यूरेट कर देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, पूरा अच्छे से समझा दो और बोल दो हम अपने ऑफिस में जाके अपने घर से आपकी लिस्टिंग करेंगे। घर पे आके उनके जितने प्रोडक्ट के फोटो हैं बोल लीजिए और उनको दे दीजिए, जो कि मीडिएटर जो कि लिस्टिंग का काम करते हैं, तो उन्हें पचास रुपये चालीस रुपये पर लिस्टिंग के हिसाब से दीजिए और आपको सौ रुपये पर लिस्टिंग पे मिल रहे हैं। तो कोई दस भी लिस्टिंग करेगा तो आपकी यहाँ पर सर्विस फीस अच्छी खासी मिलती रहेगी। तीसरा है कमीशन। यहाँ पे तीसरी जो आपकी कमाई होगी वो कमीशन में कमाई होगी। अब आप सोच रहे होंगे कि यहाँ पर कमीशन किस तरीके से मिलेगा। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, जैसे आप किसी को ये पूरा प्लान समझाते हो कि आपका ऑफलाइन मार्केट में आप डील करते हो, ऑनलाइन क्यों नहीं जा रहे, ऑनलाइन तो बहुत बड़ा मार्केट है, तो लोगों के पास, बहुत सारे लोगों के पास जीएसटी नहीं होगा, तो आप उनसे बोल सकते हो आपका जीएसटी हम दिलवा देंगे। बहुत सारे लोग ये कहेंगे कि हम पे प्रोडक्ट के फोटोशूट कहाँ कराएंगे, तो उनका भी बोल सकते हो कि हम ही करा देंगे। तो आप लोग इसमें बीच में कमीशन रख सकते हैं। जैसे जो अकाउंटेंट होते हैं वो जीएसटी रजिस्ट्रेशन कर देते हैं, और जीएसटी रजिस्ट्रेशन आज के टाइम पे ऑनलाइन भी हो जाता है। अब जीएसटी रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन हो जाता है ढाई सौ रुपये में। अब आप लोग क्या कर सकते हैं कि जैसे मीशो के प्लेटफॉर्म है, जो मीडिएटर है, मीशो की कंपनियां जो जीएसटी की सर्विस देती हैं वो ढाई सौ तीन सौ रुपये में कर देती हैं। आप उनसे बोलिए कि देखो मार्केट में दो हज़ार रुपये ले रहे हैं लोग, तो आप हमें पंद्रह सौ दे दीजिए। अब आपने तो पंद्रह सौ लिए और उनसे पूरे डॉक्यूमेंट ले लिए, और ऑनलाइन मीशो के जो पार्टनर हैं जीएसटी का रजिस्ट्रेशन जो करके देते हैं उनके प्लेटफॉर्म पर आप रजिस्ट्रेशन करने के लिए अप्लाई कर दीजिए। तो तीन सौ रुपये आप पे कर रहे हो और सामने वाले क्लाइंट से पंद्रह सौ ले रहे हो, तो बारह सौ रुपये का प्रॉफिट आपको यहाँ पे मिल रहा है, यानी कि बीच में आप कमीशन खा रहे हो। दूसरा, बहुत सारे लोगों का नया बिजनेस है तो फोटो शूट उन्हें चाहिए होते हैं। अब उनके प्रोडक्ट के फोटो शूट कराने के लिए आप जो फोटोग्राफर हैं उनसे कांटेक्ट कर सकती हैं, उनसे बोलिए कि देखो हमें फोटो शूट कराने हैं, तो वो बेसिकली जो फोटो शूट कर देते हैं पच्चीस से तीस रुपये पर फोटो शूट के लेते हैं। आप सामने वाले क्लाइंट को बोलो कि साठ रुपये सत्तर रुपये आपको पर फोटो शूट मिलेगा, लेकिन एकदम प्रोफेशनल मिलेगा। और फोटो फोटोग्राफर से भी बोलिए कि हम बल्क में आपको काम दिया करेंगे, बहुत सारे लोगों को काम दिलाया करेंगे, तो आप भी सस्ता लगाइए, तो बीच में उसमें भी आप कमीशन कमा सकती हैं। बहुत सारे लोगों का बिजनेस चलने लगेगा तो उनको ट्रेडमार्क लाइसेंस की जरूरत पड़ेगी, तो सीए से कांटेक्ट कर लीजिए। तो ट्रेडमार्क लाइसेंस के लिए मार्केट में लोग जो पैसे लेते हैं अठारह हज़ार बीस हज़ार रुपये कंप्लीट सेटअप का लेते हैं, लेकिन ऑनलाइन बहुत सारे प्लेटफॉर्म है जो बयालीस सौ तैंतालीस सौ पैंतालीस सौ रुपये में करके दे देती हैं। तो आप यहाँ पे भी बीच में दस हज़ार पंद्रह हज़ार रुपये कमीशन कमा सकते हैं। आप बोलिए कि ऑफलाइन में बीस का मिल रहा है, आप हमें अट्ठारह दे दीजिए और सात आठ हज़ार रुपये का किसी से ट्रेडमार्क के लिए अप्लाई करवा लीजिए किसी से, और दस हज़ार रुपये उसमें भी आप कमीशन कमा सकती हैं। अब भाई चौथी इनकम सोर्स इसमें जो हो सकती है वो है कि आप उन्हें प्रोडक्ट दे सकते हैं। अब भाई प्रोडक्ट कैसे, क्या, ये समझ में आपको नहीं आया हुआ, अब मैं आपको समझाता हूँ असली खेल इस बिजनेस का असली खेल। अब जैसे आप पूरी मार्केट में घूम रहे हो, लोगों को सुविधाएं दे रहे हो, ऑनलाइन सेलिंग की सर्विस दे रहे हो, तो उस मार्केट में आपकी एक अलग ही वैल्यू बन जाएगी। तो आपके पास उस मार्केट का डाटा होगा कि कौन सा दुकान वाला क्या बेचता है, गारमेंट कितने लोग बेचते हैं, गारमेंट के कितने डीलर आपके पास हैं, गारमेंट के कितने दुकान वाले आपसे काम करा रहे हैं, इसके अलावा शूज के कितने दुकान वाले आपसे काम करा रहे हैं, इसके अलावा ज्वेलरी के कितने दुकान वाले आपसे काम करा रहे हैं। तो आपके पास एक डाटा रहेगा कि पचास दुकान वाले ऐसे हैं जो जूते के दुकान वाले हैं, पचास दुकान वाले ऐसे हैं जो कपड़े के दुकान वाले हैं जिन्होंने हमसे काम कराया है पाँच महीने में, छह महीने में। अब आप क्या करोगे, जैसे पचास दुकान वालों के पास जाओगे, उनसे बोलोगे कि देखो जो प्रोडक्ट आप खरीद रहे हो तो आप रेट बताइए कितने में खरीदते हो, प्रोडक्ट दीजिए सैंपल। और उसके बाद आप क्या कर सकते हो, मैन्युफैक्चरर के पास जा सकते हैं और आपके पास एक पचास दुकान वालों का नेटवर्क है, यानी कि आप जो सप्लाई कर सकते हो उनके प्रोडक्ट की पचास दुकानों को सप्लाई करोगे। तो आप क्या कर सकते हो कि जैसे पहले एक दुकान वाला मैन्युफैक्चरर के पास या होलसेलर के पास जा रहा था तो वो सौ शर्ट खरीद के ला रहा था, अब पचास दुकान वाले आपके कॉन्टैक्ट में, तो सौ इंटू पचास कितनी हो गई, यानी क्वांटिटी बहुत बढ़ गई। तो आप सीधा मैन्युफैक्चरर के पास जाइए, उसको बोलिए कि ये वाली शर्ट, ये वाली टी शर्ट हमें इतनी सारी बनवानी है। तो जो होलसेलर की रेट होगी जो दुकान वाले खरीद के ला रहे हैं उससे भी बहुत डाउन आ जाएगी। और आप लोग क्या कर सकती हैं कि उनकी डिमांड के हिसाब से प्रोडक्ट बनवा सकते हैं और उनको सप्लाई कर सकते हैं। तो इस तरीके से मीडिएटर बन के उनकी कैटेगरी में आप जा सकते हैं और बल्क की तादाद में सप्लाई कर सकते हैं। तो ये एक बड़ा Business Idea है जिसमें चार से पांच तरीके से आप लोग इनकम कर सकते हैं। शुरुआत छोटे से होगी, लेकिन उन्हीं क्लाइंट के साथ मिल मिल के आप एक समय पर अपना साम्राज्य खड़ा कर सकते हैं, अपना बिजनेस खड़ा कर सकते हैं। स्टार्टिंग बहुत छोटे स्टेज से रहेगी, छोटी छोटी चीज़ों को आपको ध्यान में रख के फ्री सर्विस का लालच देके फ्री में अकाउंट बना के भी आप इनकम करोगे और काफ़ी अच्छा प्रॉफिट कमा पाओगे। मैंने ये चीज़ की है इसलिए मैं आप लोगों को इसके बारे में बता रहा हूँ। पर्सनल चीज़ कभी-कभी मैं शेयर कर देता हूँ, वैसे ये चीज़ें कोई शेयर नहीं करता, लेकिन मैं फिर भी आप लोगों को बता देता हूँ। ये जानकारी आप लोगों को कैसी लगी कमेंट करके बताइए। अगर ई कॉमर्स के बारे में डिटेल में जानना है, पहले खुद को सीखना है, तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कर सकते हैं और मेरे से पर्सनली आप ट्रेनिंग ले सकते हैं। ये चार्जेबल ट्रेनिंग रहेगी और पर्सनली मैं ट्रेनिंग दूंगा। पचास सौ लोगों का कोर्स वगैरह मैं सेल नहीं करता, पर्सनली आपको गाइड करूंगा कि किस तरीके से काम होता है, कैसे पैकिंग होती है, लाइव बात करेंगे, वीडियो कॉल पर बात करेंगे, सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। तो आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं हमारे कोर्स को भी अगर आप चाहो तो। तो दोस्तों ये जानकारी आप लोगों को कैसी लगी वो कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन नहीं दबाया है वो जल्दी से जल्दी दबा दीजिए। आज की ये वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।